जय माता दी दोस्तों, मैं हूं अंजनी और आज मैं आप लोगों को करवा चौथ की कथा सुनाने जा रही हूं। करवा चौथ सभी सुहागन स्त्रियां अपने पति की लंबी उम्र के लिए करती है, तो इसके पीछे एक बहुत ही सुंदर कथा है जो मैं आप लोगों को सुनाने जा रही हूँ। बहुत समय पहले एक साहूकार के 7 पुत्र और एक पुत्री थी। एक बार कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को साहूकार की पत्नी समेत सातों बहुओं और बेटी ने व्रत रखा। जब सातों भाई खाना खाने बैठे तब उन्होंने अपनी बहन से खाना खाने के लिए कहा। तब बहन बोली कि भैया अभी चांद नहीं निकला है, जब चांद निकल जाएगा तब मैं अर्घ्य देकर पूजा करके तभी भोजन करूंगी। साहूकार के बेटे अपनी बहन से बहुत प्यार करते थे, वे उसे भूखा नहीं देख सकते थे। तो उन्होंने से एक भाई ने एक ऊंची पहाड़ी पर जाकर एक दीपक जलाया और उस दीपक को चलनी की ओट में रख दिया और बहन से आकर बोले कि बहन, चांद निकल आया है, तुम अर्घ देकर भोजन कर लो। साहूकार की बेटी ने अपनी भाभियों से कहा कि देखो भाभी, चांद निकल आया है, आप लोग भी अर्घ देकर भोजन कर लो। तब भाभियां हंसकर बोली कि ननद जी, ये चांद तो आपके लिए निकला है, हमारा चांद तो रात को निकलेगा, आप ही अर्घ देकर भोजन कर लो। तब साहूकार की बेटी ने चांद को अर्घ देकर भोजन करने बैठ गई। जैसे ही पहला निवाला खाया तो उस निवाले में बाल निकल आया, दूसरा निवाला खाया तो उसे छींक आ गई। वो तीसरा निवाला खाने ही जा रही थी कि उसी समय ससुराल से बुलावा आ गया कि आपका पति बहुत बीमार है, सास ने कहावा भेजा है कि जिस भी हालत में आप हैं उसी हालत में आप जल्दी से ससुराल आ जाओ। बेटी को विदा करने के लिए माँ ने बक्सा खोला और उसमें से कपड़े निकालने लगी। पहली बार माँ ने कपड़े निकाले तो काला कपड़ा निकला, दूसरी बार कपड़ा निकाला तो सफ़ेद कपड़ा निकला, तीसरी बार उसने फिर से हाथ डाला तो फिर से काला कपड़ा निकला। माँ थोड़ी सी घबरा गई। तब बेटी आकर बोली कि माँ, तुम ये सब क्या कर रही हो, ये सब छोड़ दो, मुझे जल्दी निकलना है तो मुझे जाने दो। माँ ने जल्दबाजी में एक सोने का सिक्का निकाला और बेटी को देते हुए कहा कि बेटी, इसके तुम पल्लों में गांठ बांध लो और जो भी छोटा बड़ा तुम्हें रास्ते में मिले सबके पैर पड़ती जाना और जो भी तुम्हें सदा सुहागन रहो, बूढ़ सुहागन रहो का आशीर्वाद दे, उसे ये सोने का सिक्का दे देना और उसी समय पल्लों में एक गांठ बांध लेना। बेटी ने माँ को प्रणाम किया और वहां से निकल गई। रास्ते में उसे जो भी छोटा बड़ा मिला वो सबके प्रणाम करती गई, लेकिन किसी ने भी उसे सदा सुहागन होने का आशीर्वाद नहीं दिया। सभी ने उसे खुश रहो, सुखी रहो, पीहर का सुख मिले, ऐसा ही आशीर्वाद दिया। बेटी आगे चलती चली गई। चलते चलते वो अपने ससुराल पहुंच गई। ससुराल की गेट पर उसने देखा कि जेठ की बेटी खेल रही थी, तो उसने उसे भी प्रणाम किया। तो जेठ की बेटी ने उसे सौभाग्यवती रहो और पुत्रवती रहो का आशीर्वाद दिया। तब वो खुश हो गई और खुश होकर उसने जेठ की बेटी को वो सोने का सिक्का दे दिया और अपने पल्लू में एक गांठ बांध लिया। उसके बाद वो घर के अंदर गई। घर के अंदर जाने पर उसने देखा कि उसका पति मृत पड़ा हुआ है। वो बहुत रोई। फिर सारे लोग उसके पति को ले जाने लगे, तो उसने कहा कि नहीं, मैं अपने पति को नहीं ले जाने दूंगी, मैं आप लोगों को अपने पति को जलाने नहीं दूंगी। सब लोगों ने कहा कि ये पागल हो गई है। तब वो जिद करने लगी कि वो भी अपने पति के साथ जाएगी। सब लोगों ने जब देखा कि वो मान नहीं रही है, तो उसमें से जो बड़े बुजुर्ग थे उन्होंने कहा कि ठीक है, इसे भी शमशान घाट ले चलो। तब सभी लोग साहूकार की बेटी को भी शमशान घाट ले गए। उसके बाद सभी लोग साहूकार की बेटी के पति को जलाने लगे। फिर साहूकार की बेटी एक बार फिर से विलाप करने लगी। वो बोली, मैं अपने पति को जलाने नहीं दूंगी, आप लोग इसे जला नहीं सकते हैं। सब लोगों ने उसे बहुत समझाने की कोशिश की, लेकिन वो समझने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं थी। तब सभी लोगों ने कहा कि ये पागल हो गई है, ये हमें इसे जलाने नहीं देगी, अब क्या किया जाए। कुछ लोगों ने विचार किया कि यहीं पर एक झोपड़ी बना दो और इसी में इसे रहने दो, अगर ये मृत पति के साथ रहना चाहती है तो इसे रहने दो। सब लोगों ने मिलकर के एक झोपड़ी बना दी और उसी में साहूकार की बेटी अपने पति को लेकर रहने लगी। वो अपने पति के शरीर को साफ करती, उसे अच्छे से रखती और अपने पति के साथ रहने लगी। उसकी छोटी ननद दिन में 2 बार रूखा सूखा खाना उसके लिए दे जाती और वो वही खाना खाकर रहती। इसी बीच में समय निकलने लगा। वो सभी चौथ करने लगी। जब भी चौथ आती तो वो चौथ का व्रत रखती, चांद को अर्घ्य देती और उसके बाद ही खाना खाती। सभी तब चौथ माता आती और बोलती कि करबोले करबोले भाइयों की प्यारी कलबोले, घनी बुखारी करबोले। वो हर चौथ माता के पैर पर जाती और चौथ माता से कहती कि हे चौथ माता, मेरा पति मृत हो गया है, आप उसके प्राण वापस कर दो। पर चौथ माता बोलती कि हमसे भी बड़ी चौथ माता आने वाली है, तुम उनसे अपने पति के प्राण मांगना। इसी तरीके से वो सभी चौथ का व्रत करने लगी। सभी चौथ माता आती और यही कह करके वापस चली जाती। उसके बाद अश्विन की चौथ माता आई, वो भी आकर के बोली करबोले करवो ले, भाइयों की प्यारी करवो ले, घनी बुखारी करवो ले। तब वो दोबारा अश्विन की चौथ माता के पैर पर गई और उनसे अपने पति के प्राण मांगने लगी। तब अश्विन की चौथ माता बोली कि कार्तिक की चौथ माता तुमसे नाराज हुई है, वही तुम्हारे पति के प्राण लौटा सकती है। इसीलिए अब जब कार्तिक की चौथ माता आएंगी तब तुम उनसे अपने पति के प्राण मांगना और उनके पैर बिल्कुल नहीं छोड़ना। अगर तुमने कार्तिक की चौथ माता के पैर छोड़ दिए तो फिर अब तुम्हारे पति के प्राण कोई भी नहीं लौटा सकता है, क्योंकि कार्तिक की जो चौथ माता होती है वही सबसे बड़ी चौथ माता होती है। यह कहकर अश्विन की चौथ माता वहां से चली गई। उसके बाद साहूकार की बेटी ने अपनी ननद को बुलाया और उससे 16 श्रृंगार का सामान और अपना करवा मंगवाया। साहूकार की बेटी ने जैसा कहा वैसा ही उसकी ननद ने जाकर उसकी सास को कहा कि भाभी 16 श्रृंगार का सामान और करवा मंगवा रही है माँ। माँ ने कहा कि तुम्हारी भाभी पागल हो गई है, लेकिन वो जो भी मांग रही है तुम उसे दे जाओ और अपना जान छुड़ाओ। ननद ने 16 श्रृंगार का सामान और करवा भाभी को दे दिया। उसके बाद साहूकार की बेटी ने कार्तिक का चौथ, फिर कार्तिक का महीना आया। स्वर्ग से चौथ माता उतरी। चौथ माता आई और गुस्से से बोली, भाइयों की बहन करवा ले, दिन में चांद उगाने वाली करवा ले, घनी बुखानी करवा ले, भरत भांडिनी करवा ले। तब साहूकार की बेटी ने उनके पैर पकड़ लिए और विलाप करने लगी, चौथ माता मेरा सुहाग तो मेरा व्रत भंग करने के कारण उजरा है, मैं नासमझ थी, मुझे इतना बड़ा दंड मत दो। तब चौथ माता बोली कि पापनी हत्यारनी, मेरा पैर क्यों पकड़ रखा है, मेरे पैर को छोड़ दे। तब वो बोली, मेरी बिगड़ी तो आप ही बना सकती हैं, आपको मेरा सुहाग वापस देना पड़ेगा। तब चौथ माता बोली कि तुझे सुहाग की क्या जरूरत है, तू तो भाइयों की प्यारी बहन है, तुझे सुहाग लेकर क्या करना है। तब वो बोली कि नहीं माँ, मेरे लिए सुहाग मेरा सबसे बड़ा है, आप मुझे मेरा सुहाग वापस दे दो, क्योंकि आप ही जग की माता है और आप ही सभी की इच्छा पूरी करने वाली हैं। तब चौथ माता खुश हो गई और आंखों में से काजल निकाला, नाखूनों में से मेहंदी, बिंदी में से रोली निकाली और अपनी सबसे छोटी उंगली से उसके पत्ते मरे हुए पति के मुंह पर छींटे मारे। छींटे मारते ही उसका पति उठ बैठा और बोलने लगा कि मुझे बहुत नींद आई। तब वो बोली कि मुझे तो 12 महीने हो गए, मुझे तो चौथ माता ने सुहाग दिया है। तब पति बोला कि चौथ माता का विधि विधान से उजमन करो।
फिर जाते जाते चौथ माता ने साहूकार की बेटी की झोपड़ी पर लात मारी और उसकी झोपड़ी महल में बदल गई। तब साहूकार की बेटी और उसके पति बहुत ही खुश हो गए। फिर उसकी छोटी ननद रोटी देने आई, तब उसने मुस्कुराते हुए अपनी ननद से कहा कि ननद जी देखो, आपका भाई जीवित हो गया है, आप सासू माँ को जाकर के ये खुशखबरी दो। तब ननद खुशी से भागती हुई अपनी माँ के पास गई और माँ को बोली कि माँ माँ, भैया जिंदा हो गए हैं और भाभी ने आपको बुलाया है, तो आप चलो। माँ बोली कि अरे तू भी अपनी भाभी के साथ रहते रहते पागल हो गई है क्या? कोई भी मरा हुआ इंसान कभी जीवित हो सकता है क्या? तब ननद ने कहा, नहीं माँ, मैंने सच बोला है, आप भी चलकर देखो, भैया जीवित हो गए हैं, मैंने अपनी आंखों से देखा है। तब माँ भी वापस गई और जा कर के जब उन्होंने देखा कि उनका बेटा जीवित हो गया है तो वो बहुत ही खुश हो गई और बहू के पैर पड़ने लगी। तब बहू अपनी सासू माँ के पैर पड़ गई और बोली कि देखिए सासू माँ, आपका बेटा जीवित हो गया है। तब सासू माँ ने कहा, लेकिन बेटी ये कैसे हुआ? मैं तो एक साल पहले ही इसे खो चुकी थी, लेकिन तुम्हारी पूजा और पाठ ने इसे वापस किया है। लेकिन बेटी ये कैसे सब विश्वास करेंगे कि मरा हुआ कोई जिंदा हो सकता है? तब साहूकार की बेटी ने कहा कि माँ जी, अगर मैं उल्टा करवा इनके ऊपर फेर दूंगी तो ये वापस से मर जाएंगे और अगर सीधा करवा इनके ऊपर फेरूंगी तो ये वापस से जिंदा हो जाएंगे। तब पूरे शहर में ढिढोरा पिटवा दिया गया कि सब आकर के चौथ माता की चमत्कार को देखे कि कैसे एक मरा हुआ इंसान जिंदा हो जाता है। और सब लोगों ने आकर के देखा। साहूकार की बेटी ने सीधा करवा फेरा तो उसका पति वापस से जीवित हो गया। तो सब लोग चौथ माता के चमत्कार को नमस्कार करने लगे। इसी तरीके हे चौथ माता, जैसा साहूकार की बेटी का सुहाग उजारा वैसा किसी का नहीं उजाड़ना, जैसा वापस उसका पति जीवित किया वैसा सभी का करना। कहने सुनने वाले को, हुंकार भरने वाले को, सभी की मनोकामना पूर्ण करना। बोलो मंगल करनी दुख हरनी चौथ माता की जय।